इस चैनल पर हम आपके लिए मिस्टेरिस इंटरेस्टिंग फैक्ट और जानकरे सबरपूर वीडियोज लेकर आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाए और आने वाले वीडियोज की नोटिफिकिशन जल से जल पाए आज की वीडियो में हम आपको एक विचितर जगह के बारे में बतने जा रहे हैं समुद्र में पाए जाने वाले सीपी एक विशेश प्रकर का जलिय जी होता है जब ये सीप मर जाते हैं तो उसका उपरी खोल लहरों के साथ तयकर केनारे आ जाते हैं इस खोल से कई तरके सुन्दर और सजावटी वाली चीज़े बनाई जाते हैं आज हम आपको एक ऐसे द्वीप के बारे में बतने जा रहे हैं जो पूरी तरह से सीपी ओ से बना है फडियोत आइलेंड डाम का इह द्वीप पच्ची में अपरिका में मौजुद है वैसे तो इह द्वीप बहुत छोटा है लेकिन उसकी लोग पुरियता दिन प्रति दिन बढ़ती जा रही है दूर दूर से सैलानी इस छोटे से द्वीप को देखने के लिए आते हैं आईए जानते कहां से आते हैं ये सीपी ओ इस द्वीप पर पोचने के बाद आपको हर तरफ सपेद रंकी सीपी ओ दिखाई देगी ये सीपी ओ हर तरफ मौजुद है सड़क पर भी सीपी ओ बिची हुए है और घरों की दिवारे भी सीपी ओ से बनाई जाती है दरअसल यहां के समुद्र में सीपी की संक्या बहुत ज़्याद है कई सदियों से इस द्वीप पर रहने वाले लोग सीपी ओ का शिकार करते आ रहे हैं यहां पर भोजन का मुक्य स्तरोत ये सीपी ओ ही होती है यहां के स्थानी निवासी इन सीपी ओ को खाने के बाद इनके खोल को घर के असपास फेक देते हैं और सदियों तक ऐसा करनी कारण यहां द्वीप सीपी ओ से ढग गया है इस आइलेंड पर रहने वाले ज़्यादा तर लोग मुसलिम और इसे धर्म को मानते हैं इस आइलेंड को शेल आइलेंड के नाम से भी जाना जाता है